कि पेपल लीक नहीं प्रूफ हो सकता है, CGI साहब या CGI बेंच काफी कन्विंस थे इस बात से कि पेपल लीक तो हुआ है, बिकॉज इतनी सारी नौइस है, इतनी सारा F.I.R. में चीज़ें हैं, अब वो यह डिटर्माइन करना चाहते हैं, किस एक्स्टेंट तक पेपल लीक हुआ है, क्या वो लिम्टेड बच्चों में गया है, या वो बहुत सारा, जैसे आज के टेक्नोलोजी कहा है, तो उन्हें ने ये भी बोला, क्या टेक्नोलोजी की हल्प से पेपर काफी बच्चों में लीक हो गया है, अब वो यह डिटर्माइन करना चाहते हैं, कि रिनीट की डिमांड थी काफी लोगों की, और इतनी जारे बच्चों का एक साथ रिनीट कराना, लोजिस्टिकली पॉसिबल नहीं है, प्राक्टिकली पॉसिबल नहीं है, तो सारे बच्चों का मेंटल स्टेटस क्या होगा, फिर से तैयारी कर पाएने, तो और अभी ये समझ में आ रहा है, कि एक तो उन्होंने टाइम दिया है, कि हमें टाइम लाइन बताईए, कि पेपर कब आप बनाते हैं, कौन सी कमिटी बनाती है, सब्सक्राइब पहले हुआ है तो चांसेश कम है के छैए स्प्रेड हुआ होगा और थोड़ा ज़ाधा पहले हुआ टो चांससेश जदा spread उआ हो और और यहshireूआ यहीं स्परिड हूआ होगा और यह से कंदिय किंये बाक отвеч कि क्देश की इसली पूरा चेक करिए और उसमें रेगुलारिटीज धुड़िए कहीं ना कहीं ऐसे आपको पेरामीटर रेट फ्लैग मिल जाएंगे अपने डेटा के अंदर कि ऐसा हो कि किसी और एजनसी करें इस डेटा को आडिट करें वहां से रेगलारिटीज मिलें अभी तो उन्हों ने बोला है वेजड़े तक का टाइम दिया है कि सारी चीज़े सब्मिट करें फिर थर्स्टे को सुनवाई करेंगे और ऐसा लगा कि सीजाई साब ने काफी बच्चों की बा इसके अलावा सुप्रिम कोट ने अपने और में लिखवा है कि जो उनलंगन हुआ है वो सिस्टेमेटिक तरीके से हुआ है यानि जो ब्रीच हुआ है पर भावित किया है या नहीं कि इसका कारण यह रहा क्योंकि 2015-16 का जो मैटर है जहां पर री टेस्ट हुआ है याई-प सकते तो यह संतिक फेलियर था तो तो इसके अंदर री टेस्ट आपको कराना पड़ सकता है तो यह डिटर्माइन करना चाहते है कि सिस्टेमाटिक फेलियर है या कुछ लोगों की मैल प्रैक्टिस के अंदर इंवाले यसे बिहार पुलिस कि जब आप आप की पड़ेंगे डिटेल में मैंने कई वापड़ी उसमें अंदर लिखा हुआ है कि कुछ NTA के ऑफिशल भी इन्वाल्व थे विच मीन सिस्टेमाटिक फेलियर इसलिए शायद वो कुरी कस्टेडी ऑफ पेपर जानना चाहते कहां से कहां गया कि इसके अंदर सिस्टेमाटिक फेलियर है की नह अगया है तो हाँ अब 24 लाग बच्चों के जिंदगी यहां पर दाओं पर लगी इसलिए सिजाई ने कहा है कि एक बार में यह नहीं बोल सकते कि जोर इनीट कर लो उन्होंने कहना भी सही नहीं होगा इत्ते सारे बच्चों का स्टेटस है तो हम डिटरमाइन करना चाहते ह अगर यह एक दो चार पांच है तो उसके लिए पूरी बच्चों को एफेक्ट नहीं कर सकते हैं पर अगर यह नंबर लंबा है जैसे आपने बोला किस मोड में पीपल लिए इसके बारे में काफी देर बात हुई क्योंकि दो घंटा बात ही तो कुछ चीज है माक में चल अगर करता है अगर अगर करता है तो उन्हें कहा कि हमारे पास इतनी अच्छे अच्छे ऐसे अच्छे साइबर एजनसी तो वहां से पता लगा है कि इस टाइम पर डिस्टिब्यूट हो रहा था वहां तो कोई चांस नहीं एक और बड़ी चीज अच्छी सिजाई साब ने आज मैं इतना खुछता सिजाई साब को देख के आइफेल्ड की हम जस्टिस है बहुत अच्छा लगा उन्हें एक चीज और बड़ी अच्छी बोली कि कि इतने अबरॉड में कहां कहां पर कंड़क्ट होता है भारत से बाहर कितने सेंटर्स हैं और वहां पेपर कैसे पहु तो नहीं हुआ था कि किस तरह से साइबर सेक्योरिटी लगाया पता करें कि पेपर कहीं डिस्टी तो लीक नहीं हुआ है फिलहाल काउंसलिंग के अगर बात की जाए तो पहले ही रोग जारी रहेगी प्रैक्टिकली तो ग्यारा जुलाई को सुनवाई को सुनवाई प्रैक यह बोलने की जर्वत भी नहीं है कि अगली बार ऐसा लीक ना हो चलो ठीक इस बार लीक हो गया पेपर उन्होंने जादा प्रियोजियूम किया इस लीक हुआ है क्योंकि प्रूफ्स काफी सारे सामने से उनका नेक्स्टियर नहीं लीक हो इस बात को आप कैसे एसोपी इंप और वो जस्टिस होगी यह सकते हैं नहीं होता है तो भी बारें को में कि कमिटी बनाई जाए उन्होंने यह भी सिजेशन दिया क्या उसके अंदर किसी सुप्रीम कोड के ही जज़ को हुम है पॉयंट कर दें इस बारें बात की बात कि इस बारें कि एक कमिटी बनाज पर अभी तो CBI से ही माँगे इस चेंट रिपोटर और साइड डेटा माँगे हैं प्रेटिशनर्स की बाते सुनी डीटेल में मुद्दा सुना एंटीए से बहुत सारे कोश्चन किये एक एक कोश्चन करके जानना चाह रहे थे वो डीटेल में क्या हुआ है और देखा जाए भले ही ज़नल और एंटी इस बात कहा रहे थे कि पेपल लीग प्रूफ नहीं हुआ है पर सीजाई साब बार बार ये बोला कि हम यह सारी चीजे दिखा रहे है कि पेपल लीग तो हुआ है इस बात को आप डिनाय मत करो इस नाइम कि आम एक्सेप्ट करना स्टार्ट करें हम यह ना बोले कोई गलती ना हुई है ऐसा बोलने से और ज्यादा प्रॉब्लम बढ़ेगी तो हम एक्सेप्ट करें कि अब उनको यह भी चिंता है कि अगर लीक हुआ है तो उसका एक्सेट क्या है उसका फॉर्म क्या था किस तरह से लीक हुआ है कितने बच्चों तक कब आता है वहां से वापस के डेली आता है फिर वहां से वो कैसे स्टेट स्टेट रावल करता है कैसे बैंक में जाता है कैसे सेंटर यानि चेन ऑफ कस्टिडी जो है पूरे पेपर की वह जानना चाहते है ताकि उससे रिटरमाइन कर सकी कि क्या वहां पे कहीं ब्रीच एक और बड़ा अच्छा कुछन उने पूछा जो out of the box हो गया हम सब के लिए इन इंटीए क्ले भी और पेटिशनल्स क्ले भी कि ये बताइए बाहर कहां कहां एक्जाम होते हैं इंडिया के बाहर और वहां पेपर क्या डिजिटली जाता है या वहां हट कोपी जाती है और डि को गया है तो फिर तो हमने ऐसा एक्शन नहीं लेंगी कि रिनीट करा दे हम उन बच्चों का रिनीट करा देते हैं उनने का अगर कोई process है जिससे आप ये पता लगा सके कितने बच्चों को पेपर लीक मिला है